Hello doctors, welcome to our channel MEDICOSWAMI। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, do subscribe our channel. Exam का टाइम है तो एक कोट है, the harder you work the better you get. तो एग्ज़ाम्स की बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करो। और जो BHMS 1st year है जिसकी एग्ज़ाम्स होने वाली है नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई से, उसके लिए हम time table लेकर के आए हैं कि कैसे पढ़ना है, क्या सब्जेक्ट्स है, कैसे करना है, mpmsu में क्या आता है। अगर आप चाहते हैं तो हम लोग आगे सीरीज़ चलाएंगे कि कैसे करें, दो नंबर के क्वेश्चंस को कैसे अटैम्प्ट करें, किस फॉर्मेट में लिखें, कैसे अपने क्वेश्चन को के आंसर को हाईलाइट करें कि आपको मैक्सिमम मार्क्स मिले और आप अच्छे से अच्छा स्कोर कर पाए। mpmsu जो यूनिवर्सिटी है पेपर का फॉर्मेट पूरा चेंज कर चुकी है, तो उसमें कैसे एग्जामिनेशन में आपको आंसर्स को अटैम्प्ट करना है वो सारी है। सबसे पहले देखते हैं कि BHMS 1st year में कितने सब्जेक्ट्स होते हैं और उनके पेपर कैसे होते हैं। तो जो सब्जेक्ट्स है वो है anatomy, physiology एंड pharmacy. तीन सब्जेक्ट्स है, मटीरियल ऑर्गेनॉन भी है, लेकिन उनकी एग्जाम्स नहीं होती है। 1st year में सेकेंड ईयर से एग्जाम्स होगी। जो anatomy फर्स्ट है उसमें क्या-क्या आता है, तो H N B stands for head, neck and brain और अपर लिम्ब। पेपर सेकेंड में आता है thorax, abdomen and lower limb. ये है anatomy का डिवीजन कि पेपर वन में क्या आएगा, पेपर टू में क्या आएगा। दोनों ही पेपर हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के होते हैं और टू हंड्रेड में से आपको लाने होते हैं हंड्रेड मार्क्स। physiology फर्स्ट में आता है C V S, blood, respiratory, excretory, skin and muscle physiology. Paper second में आता है endocrine, C V S, C N S, digestive, metabolism, reproductive and sensory organs. इसके बाद भी मैं आपसे यही कहूँगी कि आप दोनों पेपर के लिए सारे चैप्टर्स को प्रिपेयर करो, क्योंकि ऐसा कोई डिवीजन होता नहीं है। बात करते हैं time table की। आप सुबह सा-, छः साढ़े छः तक उठिए, सात से आठ तक अपर लिम्ब करो, नौ से दस में लोअर लिम्ब, ग्यारह से बारह में abdomen, बारह से एक का ब्रेक लेकर के एक से तीन में physiology, चार से पाँच में pharmacy कर लो, बहुत ईजी हो जाएगा। छः बजे से आठ बजे तक में हेड, नेक और ब्रेन कर लो, नौ से ग्यारह में physiology को वापस से एक चांस दो, ग्यारह से ग्यारह पैंतालीस तक थोरैक्स करो। अब करना कैसे है, हर एक सब्जेक्ट के सिर्फ दस क्वेश्चंस करने हैं, ज़्यादा नहीं करने हैं। कोई भी सब्जेक्ट उठाओ सिर्फ दस। So wish you all a very best of luck for your exam.